नमस्कार, BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। बाल गंगाधर जांभेकर मराठी पत्रकारिता के अग्रदूत थे। उन्होंने 6 जनवरी 1832 को दर्पण नामक प्रथम मराठी अखबार शुरू किया तथा इतिहास और गणित से संबंधित विषयों पर अनेक पुस्तकें लिखी। उन्हें मराठी भाषा में पत्रकारिता शुरू करने के अपने प्रयासों के लिए मराठी पत्रकारिता के पिता के रूप में भी जाना जाता है। उनके इन्हीं कार्यों को याद करते हुए हर साल 6 जनवरी को मराठी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है।
बाल गंगाधर जांभेकर का जन्म 6 जनवरी 1812 में महाराष्ट्र राज्य के कोकण क्षेत्र में देवघर तालुका के पोरंबुर्ले गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम गंगाधर शास्त्री था, जो एक अच्छे वैदिक थे। उन्होंने अपने पिता गंगाधर शास्त्री से घर पर मराठी और संस्कृत भाषाओं का अध्ययन शुरू किया। जनवरी सन 1832 में दर्पण अखबार का पहला अंक प्रकाशित हुआ। जनता के लिए अखबार की भाषा मराठी रखी गई थी, लेकिन अखबार का एक कॉलम अंग्रेजी भाषा में भी लिखा गया। अखबार की कीमत एक रुपए थी। यह अखबार अंग्रेजी और मराठी जैसी भाषाओं में प्रकाशित हुआ। इस अखबार में दो कॉलम थे। दर्पण अखबार साढ़े आठ साल तक चला और जुलाई 1840 में उनका अंतिम अंक प्रकाशित हुआ। इस समाचार पत्र का उद्देश्य स्वदेशी लोगों के बीच व्यापारिक हित का अध्ययन करना और इस समृद्धि और देश की समृद्धि के तरीके पर यहाँ के लोगों के कल्याण के बारे में सोचना था। बाल गंगाधर जांभेकर के सार्वजनिक पुस्तकालयों के महत्व को पहचानते हुए बॉम्बे नेटिव जनरल लाइब्रेरी की स्थापना की गई। वह एशियाटिक सोसाइटी के त्रैमासिक क्वार्टर में एक पुस्तिका लिखने वाले पहले भारतीय थे। बाल गंगाधर जांभेकर देश की प्रगति, आधुनिक सोच और संस्कृति को विकसित करने के लिए वैज्ञानिक ज्ञान की आवश्यकता और सामाजिक मुद्दों को देखने की न्यायिक भूमिका के वैज्ञानिक ज्ञान को बढ़ावा देने की आवश्यकता के बारे में जानते थे। संक्षेप में वे आज की तरह एक ज्ञानी समाज द्वारा केवल 200 साल पहले की उम्मीद कर रहे थे। उनके इन्हीं कार्यों को याद करते हुए हर साल 6 जनवरी को मराठी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है।
परमवीर चक्र से सम्मानित भारतीय व्यक्ति नायब सूबेदार बाना सिंह की पाकिस्तान के साथ भारत की चार मुलाकातें युद्धभूमि में तो हुई, कुछ और भी मोर्चे हैं जहां हिंदुस्तान के बहादुरों ने पाकिस्तान के मंसूबों पर पानी फेर दिया। सियाचिन का मोर्चा भी इस तरह का एक मोर्चा है जिसमें आठ Jammu and Kashmir light infantry के नायब सूबेदार बाना सिंह को उनकी चतुराई, पराक्रम और साहस के लिए परमवीर चक्र दिलवाया गया। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनचास में उनका जन्म हुआ था।
मानद कैप्टन बन्ना सिंह अथवा बाना सिंह परमवीर चक्र से सम्मानित भारतीय भूतपूर्व सैनिक है। आपको यह सम्मान वर्ष उन्नीस सौ सतासी में मिला था, जब इन्होंने सियाचिन ग्लेशियर को पाकिस्तान के कब्जे से मुक्त कराने के अभियान में अप्रतिम शौर्य का प्रदर्शन किया था।
अलंकरण के समय आप नायब सूबेदार के पद पर थे, जो बाद में क्रमशः सूबेदार, सूबेदार मेजर व मानद कैप्टन बने। भारत के गणतंत्र दिवस परेड का नेतृत्व व भारत के राष्ट्रपति को सर्वप्रथम सलामी देने का अधिकार आपके पास ही सुरक्षित है। पाकिस्तानी सेना के साथ भारतीय सेना की चार मुलाकातें युद्धभूमि में तो हुई, कुछ और भी मोर्चे हैं जहां हिंदुस्तान के बहादुरों ने पाकिस्तान के मंसूबों पर पानी फेर कर रख दिया। सियाचिन का मोर्चा भी इसी तरह का एक मोर्चा है, जिसमें जम्मू कश्मीर लाइट इन्फेंट्री के आठवें दस्ते के नायब सूबेदार बाना सिंह को उनकी चतुराई, पराक्रम और साहस के लिए भारत सरकार द्वारा परमवीर चक्र दिया गया। बहादुर बाना सिंह का जन्म 6 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जम्मू और कश्मीर कादेल गांव में हुआ था। 6 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को उनका सैनिक जीवन जम्मू कश्मीर लाइट इन्फेंट्री में शुरू हुआ। श्री सिंह को सम्मान देने व उनकी वीरता को याद रखने के लिए सियाचिन में जिस चौकी को बाना सिंह द्वारा फतेह किया गया था, उसका नाम बाना पोस्ट रख दिया गया। बाना सिंह ने इसी कार्रवाई के लिए परमवीर चक्र पाया था।
बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक अपने दमदार अभिनय कर देश में विदेश में अपनी काबिलियत का लोहा मनवाने वाले ओमपुरी का आज के दिन 2017 में निधन हुआ था। साल 1950 को पटियाला में जन्मे ओमपुरी का पूरा नाम ओम राजेश पुरी था। पंजाबी परिवार में जन्मे ओमपुरी के पिता भारतीय रेलवे में काम करते थे। ओमपुरी एक बेहतरीन अभिनेता तो थे ही, साथ में एक आम इंसान का चेहरा भी थे। वह चेहरा जो आपको अपने आसपास हमेशा नजर आ जाता है।
ओमपुरी ने मराठी फिल्म घासीराम कोतवाल से अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। साल उन्नीस सौ तिरासी की फिल्म अर्ध सत्य से वो लोगों की निगाह में आए। ओमपुरी छह साल की उम्र में टी स्टॉल पर चाय के बर्तन साफ करते थे, लेकिन एक्टिंग की ललक ने उन्हें नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा तक पहुंचाया। साल उन्नीस सौ अट्ठासी में ओमपुरी ने दूरदर्शन की मशहूर टीवी सीरीज भारत एक खोज में कई भूमिकाएं निभाई, जिसे दर्शकों ने काफी पसंद किया। बीबीसी के साथ एक इंटरव्यू में ओमपुरी ने अपनी मौत के बारे में बात की थी और कहा था कि उनकी मौत अचानक ही होगी। मार्च 2015 में लिए गए इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, मृत्यु का तो आपको पता भी नहीं चलेगा, सोए सोए चल देंगे। आपको पता चलेगा कि ओमपुरी का कल सुबह सात बजकर बाईस मिनट पर निधन हो गया और ये कहकर वो हंस दिए। हुआ भी कुछ ऐसा ही। ओमपुरी का शव नग्न अवस्था में उनके घर पर मिला था। उनकी मृत्यु की वजह दिल का दौरा पड़ना बताई गई। ओमपुरी की दूसरी पत्नी नंदिता पुरी की लिखी उनकी जीवनी unlikely hero the story of Om Puri जब 2009 में छपी तो उसने ओमपुरी के निजी जीवन में भूचाल ला दिया था। इसमें कहा गया था कि उनके कई महिलाओं के साथ संबंध थे। वहीं ओमपुरी का कहना था कि नंदिता ने ये बातें जग जाहिर कर उनके चाहने वालों के बीच उनकी छवि को गिरा दिया।
मिर्च मसाला, जाने भी दो यारो, चाची 420, हेरा फेरी, मालामाल, वकीली जैसे न जाने कितनी फिल्में हैं जिनमें वे अलग-अलग तरह के किरदार में दिखाई देते हैं। अर्धे सत्य में दमदार अभिनय के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया। ओमपुरी का बचपन काफी गरीबी में बीता था और लंबे संघर्ष के बाद उन्होंने यह सफलता हासिल की।
BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।